Dosto ish video me mai apko batane wala hoon ki apne Facebook story में एक से ज़्यादा फ़ोटो कैसे लगाएं, वो भी गाने के साथ। तो अगर आप Facebook story में बहुत सारे फ़ोटो लगाना चाहते हैं, उसमें गाना डालना चाहते हैं, बैकग्राउंड सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो कैसे आप करेंगे चलिए मैं आपको बता देता हूं। इसके लिए आपको किसी भी एडिटिंग ऐप की ज़रूरत नहीं है, ये सब आप अपने Facebook story में ही कर पाएंगे। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपने Facebook में आ जाइए। Facebook में आने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा क्रिएट स्टोरी का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्रिएट स्टोरी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ ऊपर में आपको ऑप्शन मिल जाएगा music का, आपको यहाँ music वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप music पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे music आ जाएंगे। तो सबसे पहले आप अपना मनपसंद music सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आप अपनी स्टोरी में डालना चाहते हैं। तो अगर आपको यहाँ पर music नहीं मिल रहा है तो ऊपर में सर्च बार है, यहाँ से आप music को सर्च भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ से मैं यही वाला music ले लेता हूँ, ये काफ़ी ट्रेंडिंग है। तो music सेलेक्ट करने के लिए क्या करना है, यहाँ किनारे में आपको तीन डॉट दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा सेलेक्ट और music का नाम आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए ये music सेलेक्ट हो गया है और इस music पर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप इसका फॉर्मेट भी चेंज कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से आप कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं ऐसे रहने देता हूँ। आप चाहें तो आप इस music को हाइड भी कर सकते हैं। इस music को छोटा कर दीजिए, फिर नीचे लाकर छोड़ दीजिए। अब देखिए यहाँ पर हमारा music लग गया है, लेकिन वो बैकग्राउंड में है और मैंने अभी उसका वॉल्यूम म्यूट किया हुआ है तो आपको सुनाई नहीं देगा, बाद में मैं आपको सुना दूंगा। तो अभी देखिए हमारा बैकग्राउंड आ गया है और music लग गया है। अगर आप बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ देखिए गोल सा एक सर्कल बना हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर बहुत सारा बैकग्राउंड आ जाएगा, तो आप अपने मनपसंद के हिसाब से अपना बैकग्राउंड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से मैं अपना एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ। अगर आप अपना खुद का कोई बैकग्राउंड लेना चाहते हैं तो यहाँ सर्कल पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपके फ़ोन की गैलरी ओपन हो जाएगी। तो अपने गैलरी में जाकर आप अपना खुद का बैकग्राउंड ले सकते हैं। जैसे यहाँ से मैं ये वाला बैकग्राउंड ले लेता हूँ। ओके, ये बैकग्राउंड हो गया। अब इसको यहाँ से मैं ऐसे जूम कर लेता हूँ। फिलहाल मैं इसको हटा देता हूँ, मैं दूसरा बैकग्राउंड ले लेता हूँ। अब अगर आप यहाँ पर बहुत सारा फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ ऊपर में देखिए आपको स्टिकर का ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टिकर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कैमरे का आइकन दिखेगा गैलरी जैसा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपके फ़ोन की गैलरी फिर से ओपन हो जाएगी। अब यहाँ से आप अपना जो भी फ़ोटो लेना चाहते हैं उस फोटो को सिलेक्ट कर लीजिए। तो चलिए यहाँ से मैं जल्दी जल्दी कुछ फ़ोटो ले लेता हूँ। तो जैसे मैंने ये एक फ़ोटो ले लिया, तो आप अपना फ़ोटो सेलेक्ट कीजिए। अगर आप इसको छोटा बड़ा करना चाहते हैं फ़ोटो को तो आप फ़ोटो को जूम कीजिए तो ये बड़ा हो जाएगा। फ़ोटो को जूम आउट करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। अगर आप इस फोटो का शेप चेंज करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, फ़ोटो पर क्लिक करना है। जैसा फ़ोटो पर क्लिक करेंगे तो इसका शेप चेंज हो जाएगा। इस पर आप जितनी बार क्लिक करेंगे इसका शेप चेंज होता रहेगा। ओके, अब इसको यहाँ पर आप लगा सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। अगर आपको और भी फ़ोटो ऐड करना है तो यहाँ ऊपर में फिर से स्टिकर वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, फिर से यहाँ गैलरी में आइए और यहाँ से आप और भी फ़ोटो ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक और फ़ोटो ले लिया है, इसका भी मैं शेप थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ।
तो इसको यहाँ पर मैंने ऊपर लगा दिया है। तो अभी देखिए यहाँ पर मैंने जल्दी से कुछ फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है। अब अगर आप अपने इस स्टोरी में कुछ इफेक्ट डालना चाहते हैं तो यहाँ फिल्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, तो यहाँ पर बहुत सारा फिल्टर इफेक्ट आ जाएगा। तो यहाँ से आप अपना इफेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए बैकग्राउंड में कुछ भी आप इफेक्ट लगा सकते हैं, जैसे मैं ये रहने देता हूँ। अब अगर आप इसमें कुछ लिखना चाहते हैं तो यहाँ डबल ए पर क्लिक कीजिए, तो यहाँ पर टाइपिंग करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, ओके। और इसका यहाँ पर आप स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट वगैरह। और इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर में कलर का ऑप्शन मिल जाएगा और बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल जाएगा, तो बैकग्राउंड वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, तो ये इस प्रकार से लिखा कर आ जाएगा और इसको आप यहाँ से एडजस्ट कर लीजिए। अगर आप अपने इस स्टोरी में किसी को टैग करना चाहते हैं या कुछ ड्रॉ करना चाहते हैं तो यहाँ एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, तो यहाँ ड्रॉ का ऑप्शन आ जाएगा, टैग करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप ये भी कर सकते हैं। फिलहाल अब यहाँ पर मैं कुछ नहीं करने वाला हूँ। तो मैंने फ़ोटो लगा लिया है, टेक्स्ट लिख दिया है और म्यूज़िक डाल दिया है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक करके प्राइवेसी चेक कर लेना है कि इसका प्राइवेसी क्या है। तो अभी यहाँ पर ये पब्लिक नहीं है, मैं इसको अभी पब्लिक नहीं रखूँगा, तो आप इसको पब्लिक कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपका ये स्टोरी शेयर होने लग जाएगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा स्टोरी शेयर हो गया है। अब इस पर हम क्लिक कर लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर बहुत सारा फोटो भी लग गया है और ऊपर में देखिए गाना दिखा रहा है जो हमने गाना लगाया है। एक मिनट में आपको गाना थोड़ा सा प्ले करके दिखा देता हूँ, वरना कॉपीराइट आ जाएगा। तो आपने सुन लिया होगा कि इसमें गाना भी ऐड हो चुका है और यहाँ पर हमने बहुत सारा फोटो भी लगा लिया है। तो इस प्रकार से अब आप अपने हिसाब से भी अपना फोटो ऐड कर सकते हैं, इसमें गाना लगा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।